आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे डीजीपे को लेकर एक एरर जो आ रहा है उसी के बारे में। आप अगर अपने एंड्रॉयड मोबाइल में डीजीपे एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर रहे हैं, इंस्टॉलेशन करने के बाद जब आप डीजीपे पर अपना आईडी रजिस्टर्ड कर रहे हैं तब आपको फिंगरप्रिंट डिवाइस चूज़ करते समय आपको यहाँ पे एरर देखने को मिल रहा है, device not connected, please connect your device first. अगर ये एरर आपको देखने को मिल रहा है, इस एरर का क्या समस्या का क्या समाधान है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। इस एरर को आप कैसे दूर कर सकते हैं और डीजीपे पर आप सफलतापूर्वक कैसे काम कर सकते हैं, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे डीजीपे को आपको ओपन कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे हमने डीजीपे को ओपन कर लिया है। डीजीपे को ओपन करने के बाद C S C I D enter कर देना है और आपको यहाँ पे get O T P on registered mobile choose करके जनरेट ओ टी पी पे क्लिक कर देना है। ओ टी पी जो सेंड होता है उस ओ टी पी को सिलेक्ट करते हुए वेरीफाई ओ टी पी पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे चेक बॉक्स पे क्लिक करते हुए स्कैन फिंगर पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे device not connected please connected your first device, ये एरर आपको देखने को मिल रहा है। इस एरर का एक ही समाधान है। इस एरर को दूर करने के लिए आपको अपने मोर्फो डिवाइस या मंत्रा डिवाइस है उस ओटीजी को आपको निकालना है और आपको एक दो बार प्लग को निकालते हुए लगाना है। आप जैसे निकाल के लगाएंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन जो शो होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे तो your device is ready for use. फिर भी अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एरर is show होगा। तो आपको अपने मोबाइल की स्क्रीन पे आ जाना है। यहाँ पे आपको O T Morpho S C L R D service जो एप्लीकेशन है उसके ऊपर आपको ओपन करते हुए उसको रीस्टार्ट कर लेना है। जैसे आप रीस्टार्ट करेंगे वो एप्लीकेशन यहाँ पे आपका फिंगरप्रिंट आपके डीजीपे फिर से आपका ओपन हो जाएगा और आपका जो आरडी सर्विस रुक गया था वो फिर से रजिस्टर्ड हो जाएगा और आप अपने डीजीपे को सफलतापूर्वक लॉगिन कर पाएंगे। जैसा कि यहाँ पे देखा कि आपको एरर जो देखने को मिल रहा था उस एरर को हमने यहाँ पे दूर कर लिया है। तो आपको यही प्रोसेस दोहरानी है। अगर आपका काम नहीं कर रहा है तो आपका Morpho S C L R D जो सर्विस जो एप्लीकेशन है उसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। अगर इंस्टॉल नहीं है तो इंस्टॉल कर लेना है, अगर पहले से इंस्टॉल है तो अपडेट देख लेना है और अपडेट अगर अपडेट भी है तो आपको उसको दोबारा ओपन करना है और वहाँ से रिफ़्रेश करना है ताकि वो आपका जो मोर्फो डिवाइस कनेक्ट नहीं हो पा रहा है आपके मोबाइल से या आपका मंत्रा डिवाइस कनेक्ट नहीं हो पा रहा है वो कनेक्टेड हो जाए और आपका डीजीपे जो आपका वहाँ पे जो एरर है वो एरर आपका दूर हो जाए।